सब्सक्राइब नाव एक इंट्रिव्यू काफी तेजी से वाइरल हो रहा है चलिए आपको बताते हैं सब कोछ लेकिन अगर अभी तक आपने इंट्रे न्यूस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानले को परण सब्सक्राइब कर दें उतरप्रदेश के और आया जले के गाउं अरियारी से कानकुर्स देट अस्पताल के बीच रास्ते में रुखकर मा उर्मिला ने बेटी सिवानी के शंगर्ष मेहनत और काम्यावी की पूरी कहानी हाली में बया की है जेहां आपको बदाना चाहेंगे कि एक इंटरव्यू है जो कि शिवानी की मा का है और इसमें बहुत कुछ उन्होंने कह दिया है दरसल उर्मिला देवी जो कि शिवानी की ममी है वो कहती हुए नजराती है कि मुझे बेक बॉस के बारे में जादा तो कुछ नहीं पता मगर सुन रही हूँ कि बेटी शिवानी को आगे बढ़ने का बड़ा मौका मिला है ये शिवानी की महनत का नतीजा है उर्मिला देवी के चार बेटी हैं सुमन, रीना, टीना और शिवानी बेटा नहीं है पती रामस नहीं की साल 2001 में बिमारी की वज़ा से जान चली गई थी तब बेटी शिवानी करीब 2 साल की थी अब तो शिवानी पूरे परिवार को समाल रही है उर्मिला ने बताया कि पती के जाने के बाद खुद के 15 से 18 बीगे खेत में खेती करके परिवार पालने लगी थी मगर थोड़ी ही समय बाद वो खेत कोट कचारी के चकर में फस गए उस पर स्टे आ गया और आदा खेत बेटियों की शादी के लिए गिर्वी रखना पड़ा तब निजी नर्सिंग होम में काम करने लगी माउरमिला की तवित खराब होने के कारण बड़ी बेटी सुमन और दामाद चंदरभान अपने च्छे बच्चों के साथ उनी के पास रहते हैं शिवानी पहले टिक टॉक पर वीडियो बनाया करती थी टिक टॉक बंध होने के कारण फेस्बुक यूट्यूब और इंस्टाग्राम पर काफे एक्टे हो गई और अच्छे खासी कमाई कर रही है माउरमिला ये कहती हैं कि बेटी शिवानी अपनी सोशल मीडिया से होने वाली कमाई से ना केवल पूरे परिवार को पाल रही हैं बलकि अपनी गिर्वी रखी जमीन भी छुड़ वाली और नया घर भी बन वालिया खास बात तो ये है कि नया घर शिवानी ने तौफे में अपनी बड़ी बहन सुमन को दे दिया गाउं अरियारी के सरपन्च रीता कहती हैं कि शिवानी ने बिग बॉस OTT सीजन 3 में एंट्री पाकर पूरे गाउं का नाम रोशन किया उसकी वज़ा से गाउं में उत्सा का माहल है हर कोई शिवानी के संगर्ष और काम्याबी की मिसाल दे रहा है कानपुर देहाद के रहने वाले अभिशेक कुमार साल 2020 से शिवानी कुमारी के साथ बतौर मैनेजर जुड़े हुए हैं अभिशेक ये कहते हैं कि शिवानी बिग बॉस OTT सीजन 3 में हिस्ता लेने के लिए 16 जुन को मुंबई के लिए रवाना हो गई थी बाफसी का अभी तक कुछ भी कनफर्म नहीं है यहां यह है मा का स्टेट्मेंट और गाउवालों का रियक्शन इस तो आपडेट्स के लिए चानल को सब्सक्राइब करो दें सब्सक्राइब नाव फॉर आल लेटेस्ट एंड ट्रेंडिंग अपडेट्स